वोदी जी ने दस साल इतना जूट बोला है इतना जूट बोला कि गोबर को भी हलुआ बनादे वोदी जूट बोलने के फैक्टरी है मैंडिफेक्टरर है होलसेलर है डिस्ट्रिब्यूटर है देखो भाई चार चीज़ा संभव पहला संभव यह कि सूर्य भगवान जी इउसाल भाला कि और लिए रियस जरा है यहां है तुम मच्णी नहीं मार शक्ते हैं तीसरा की आसमान में पेद नहीं लगा सकते हैं ओर चोथा मोदी जी काम की बात करते हैं कि अ अब मोदी जी की बात कर देनी आं मुद्धे की बात करने हैं मोधी जी ने दस साल इतना जूट बोला है इतना जूट बोला कि गोबर को भी हलुआ बना जी जूट बोलने के फैक्टरी है मांडीफेक्ट्रर है होलसेलर है डिस्ट्रिब्यूटर है कि दो हजार चौदा में आये थे आप लगों के बीच उनने बोला था बाइयो बेड़ो मोदी आएगा तो अच्छे दिन लाएगा भायो बैणो मोदी आएगा तो साल में दो परोण दोपरी देगा भायो बैणो मोदी आएगा तो महेंगाई ख़दम कर देगा भायो बैणो बैणो मोदी आएगा तो काला धन लेकर के आएगा और हरे के खाते में 15-15 लाख रुप्या डालेगा 14 खताब हुआ आया 19 नीश में पुल्वामा हुआ सब लोग देश का सेंटिमेंट उधर जुड़ा उनीश यहां के बोलते हैं कि भायो बैणो मोदी आएगा तो गरीवी ख़दम कर देगा मोदी आएगा तो हर किसान का हाई को दुगुना कर जागा मोदी आएगा तो सबका पक्का मकान बना देगा बोले थे कि ने बोले थे मतलब दस साल में इतना जूट बोले कि 24 में जूट बोलने के लिए कुछ रही नहीं गिया बोले थे 19 में कि बिहार के विशेश राज का दरजा दे विशेश पैकेज देंगे आज हम पूछने आए हैं परवत्ता की जन्ता से आपको मोदी जी ने परवत्ता के लिए क्या किया आपके गाओं के लिए क्या किया आपके पचाहित के लिए क्या किया और आपके जीवन में क्या सुधार आया कोई सुधार दिए आया कुछ ने बनकि गरीबी और बढ़ गई महेंगाई और बढ़ गई बेरोजगारी और बढ़ गई पलाएन और बढ़ गया यही क्या हूँ तो 24 वे मोदी जी आते है और 24 वे बोल रहा है हिंदू, मुस्लिम, मंदिर, मजजिक, कश्मीर, इसलाम, सनातन यही बात कर रहे है मंगल सुत्र का बात कर रहे है अरे मोदी जी जनता में जहर मत भूई समाज को मत माटो काम की बात करो परवत्ता की जनता जानना चाहती है मोदी जी आपने 10 साल में परवत्ता के लिए क्या किया यह जानना चाहती है परवत्ता की जनता अगर आप भिहार आते तो हिंदू-मुसल्मान की बात बत करो, नौक्ती, रोजगार, शिक्षा चिक्षा, बेरोजगारी की बात करो, महघंगाई और गरीबी खिटफने की बात करो बाद पावर आया मोधी जी आए कल दो दो जगा भाशन दिया मोधी जी ने मुंगेर में अररिया में एक बार भी आपने सुना कि अगला पांच साल मोधी जी बिहार के लिए क्या करेगी कुछ ने हैं और आप बताओं कोई मतलब नहीं है कि मोधी जी जो है मुद्दे की बात करेगी असंभाव है मोधी जी के लिए देखो भाई चार चीज़ा संभाव है पहला संभाव यह कि सूर्य भगवान पस्चिब से उख दी सकते दूसरा है कि रेगिस्तान में तुम मच्छी नहीं मार सकते तीसरा कि आस्मान में पेड नहीं लगा सकते और चोथा मोधी जी काम की बात नहीं कर सकते